हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको लेसन थ्री का नया टॉपिक स्टार्ट करा रही हूँ, संयुक्त उपक्रम। व्यवसायिक संगठन कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे निजी, सरकारी, वैश्विक, है ना, जिसके बारे में आपको मैंने पहले बताया। कोई भी व्यवसायिक संगठन हो, चाहे अन्य व्यवसायिक संगठनों के पारस्परिक लाभ के से हाथ मिला सकता है, यानी कि कोई भी व्यवसायिक संगठन यदि चाहे तो अन्य व्यवसायिक संगठनों के से हाथ मिला सकता है, हाथ मिला सकता है मतलब उसके साथ समझौता कर सकता है। ये संगठन निजी, सरकारी, विदेशी कंपनी हो सकते हैं, यानी कि निजी भी हो सकते हैं, सरकारी, विदेशी कंपनी या आपस में मिलकर भी कार्य कर सकते हैं। जब दो इकाइयाँ समान उद्देश्य एवं पारस्परिक लाभ के लिए इकट्ठा होना तय करती है तो इससे संयुक्त उपक्रम का उदय होता है। यानी कि दो इकाइयाँ, दो इकाइयाँ कौन सी, जैसे निजी या सरकारी या विदेशी कोई भी हो सकती है, जिनका उद्देश्य क्या हो, समान हो और पारस्परिक लाभ कमाने के लिए अगर दोनों इकट्ठा हो जाती है तो संयुक्त उपक्रम का उदय माना जाता है। किसी भी आकार की इकाई लंबी अवधि या लघु अवधि परियोजना में भागीदारी को सुदृढ़ करने के लिए संयुक्त उपक्रम स्थापित कर सकते हैं। लंबी अवधि के लिए भी कर सकते हैं और छोटी अल्प अवधि के लिए भी कर सकते हैं। और संयुक्त उपक्रम का जो जो करार होता है ना, एग्रीमेंट जो होता है ना, वो लिखित होना चाहिए ताकि बाद में कोई मतभेद न हो। एक संयुक्त उपक्रम दो भिन्न देशों की दो व्यावसायिक इकाइयों के बीच करार का परिणाम हो सकते हैं, यानी दो देशों की की व्यावसायिक इकाइयाँ भी आपस में समझौता कर सकती है, करार कर सकती है। और इस मामले में दो देशों की सरकारों के जो भी नियम है उसका पालन उसको करना होगा। ठीक है, इस प्रकार से संयुक्त उपक्रम का अर्थ है दो या दो से अधिक व्यावसायिक इकाइयों के द्वारा एक निश्चित उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए संसाधनों एवं विशेषज्ञता को एक साथ मिला देना, यानी कि दो या दो से अधिक उपक्रम ने उद्देश्य को, निश्चित उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए जो उनके पास संसाधन है, संसाधन का मतलब वही मैंने आपको पहले बताया था फाइव एम, जिसमें बताया था मनी, मटेरियल, मशीन, है ना, आ, ये मशीन वगैरह, ये जो बताया था ना पाँच मैंने आपको, मैनेजमेंट वगैरह, तो ये सब संसाधनों को और विशेषज्ञता को, यानी कि कोई विशेषज्ञता मतलब किसी कार्य में एक्सपर्ट जिसे कहते हैं ना, स्पेशलाइजेशन, तो उसको एक साथ मिला देना। ठीक है, व्यवसाय के जोखिम और प्रतिफल को आपस में बांट लेना और संयुक्त उपक्रम स्थापित करने के कारण व्यवसाय का विस्तार होता है, नए उत्पादों का विकास होता है, नए नए बाज़ारों की खोज होती है, है ना, विशेषकर अन्य देशों के बाज़ारों में कार्य करना इसमें सम्मिलित होता है। यानी दो देशों के बीच में अगर संयुक्त उपक्रम बनाया स्थापित होता है तो हम दूसरे देशों में भी अपना कारोबार कर सकते हैं।
संयुक्त उपक्रम में दो या दो से अधिक कंपनियाँ एक नई इकाई जिनमें उन सभी का नियंत्रण हो का निर्माण करने के लिए पूंजी, तकनीकी, मानव संसाधन, जोखिम एवं प्रतिफल में हिस्सा बांटने के लिए क्या होते हैं, सहमत होते हैं। यानी कि यह इसका अर्थ वापस आ गया कि दो या दो से अधिक कंपनी, दो भी हो सकती है, दो से अधिक कंपनियाँ जिसमें एक नई इकाई का निर्माण करते हैं जिस पर सभी का नियंत्रण हो, और क्या करते हैं इसमें पूंजी, टेक्नोलॉजी, मानव संसाधन जो काम करने वाले हैं एम्प्लॉय, जोखिम, रिस्क जो होती है ना, और प्रतिफल, इनको आपस में बांटने के लिए सहमत हो जाते हैं। और भारत में संयुक्त उपक्रम कंपनियाँ व्यवसाय के लिए सर्वोत्तम है, इनके लिए कोई अलग से कानून नहीं है भारत के अंदर। और संयुक्त उपक्रम दो प्रकार के हो सकते हैं, संविदात्मक संयुक्त उपक्रम और समता आधारित संयुक्त उपक्रम। संयुक्त पहला है संविदात्मक संयुक्त उपक्रम, कॉन्ट्रैक्ट है ना, नाम सुना होगा। संविदात्मक संयुक्त उपक्रम में संयुक्त स्वामित्व वाली एक नई इकाई का निर्माण नहीं किया जाता, यहाँ केवल साथ साथ कार्य करने का समझौता होता है और व्यवसाय के स्वामित्व को भी नहीं बांटते हैं, बल्कि संयुक्त उपक्रम में नियंत्रण में कुछ तत्वों का प्रयोग करते हैं। यानी कहने का मतलब है संविदा का मतलब कॉन्ट्रैक्ट से होता है, यानी दो कंपनियाँ के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, दोनों काम करती है। इसमें दोनों को मतलब कहने का मतलब है कि दोनों के बीच में स्वामित्व का बंटवारा नहीं होता है, मालिक मालिकाना हक दोनों का अलग अलग होता है ना, लेकिन दोनों किसी कार्य को करने के लिए एग्रीमेंट करती हैं। जैसे आपने सुना होगा फ्रेंचाइजी, फ्रेंचाइजी नाम सुना होगा ना कि हमने इसकी फ्रेंचाइजी ले रखी। फ्रेंचाइजी में क्या होता है, एक मान लीजिए कोई कंपनी प्रोडक्शन करती है, दूसरी कंपनी उस प्रोडक्ट को, उस जिसने प्रोडक्शन किया ना उसके माल को, वैसे माल को बेचने का एक कॉन्ट्रैक्ट करती है ना, दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट रहता है कि वो उसी कंपनी का माल बेचेगी। तो ये प्रोडक्शन करने वाली दूसरे मार्केटिंग की कंपनियाँ दोनों मिलकर कोई एग्रीमेंट कर लेती है, तो ये फ्रेंचाइजी के अंतर्गत आता है। आपने सुना होगा ना, जिस फ्रेंचाइजी ले रखी है उसमें फ्रेंचाइजी जब लेते हैं ना तो उसी कंपनी का माल उसको बेचना होता है, दोनों के बीच में एग्रीमेंट होना, शर्तें तय होती है और कितने समय के लिए फ्रेंचाइजी लिए वो भी समय भी तय होता है, है ना। तो ये फ्रेंचाइजी व्यवसाय है ना, इसी के अंतर्गत आता है। अब देखिए इसके संबंध में प्रमुख तत्व क्या हैं। दो या अधिक पक्षों का एक समान इष्टार्थ होता है व्यवसाय उपक्रम को चलाना, दोनों का एक ही इष्टार्थ का मतलब एक ही उद्देश्य होता है, है ना, और व्यवसाय उपक्रम को चलाना। प्रत्येक पक्ष कुछ निर्विष्टियाँ लाता है, निर्विष्ट मतलब कुछ न कुछ लेके आता है ना, किसी का पैसा होता है, किसी के एम्प्लॉय होते हैं, किसी के मतलब कुछ न कुछ लाता है। दोनों पक्ष व्यवसाय उपक्रम को कुछ नियंत्रण रखते हैं। ये, ये लेन देन से लेन देन का संबंध नहीं होता, बल्कि तुलनात्मक रूप से दीर्घकालीन होता है। एक लंबे समय के लिए दोनों के बीच में कोई एक, एक लेन देन नहीं है, दोनों के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, है ना, लंबे समय के लिए, ठीक है। तो ये था संविदात्मक संयुक्त उपक्रम। दूसरा समता आधारित संयुक्त उपक्रम।
समता आधारित संयुक्त उपक्रम वह है जिसमें एक अलग व्यवसायिक इकाई जिसमें दो या दो अधिक पक्षों का संयुक्त स्वामित्व का निर्माण हो और दोनों पक्षों के बीच में समझौता होता है। व्यवसायिक इकाई का स्वरूप अलग अलग हो सकता है, जैसे कंपनी के रूप में भी हो सकती है, साझेदारी के रूप में भी हो सकती है, ट्रस्ट के रूप में, सीमित दायित्व वाली साझेदारी, है ना, फर्म आदि किसी भी रूप में इसकी स्थापना की जा सकती है। इसमें देखिए, या तो यहाँ, या तो एक नई इकाई बनाने का या वर्तमान में से किसी एक पक्ष द्वारा स्वामित्व ग्रहण करने का समझौता किया जाता है। और दूसरा है इसमें संबद्ध पक्षों द्वारा सहविभाजित स्वामित्व होता है। तीसरा है संयुक्त स्वामित्व वाली कंपनी का सहविभाजित प्रबंधन होता है। पूंजी निवेश व अन्य वित्तीय व्यवस्थाओं के बारे में सहभाजित उत्तरदायित्व होता है। समझौते के अनुसार सहभाजित लाभ या हानि इसके अंतर्गत होती है। कहने का मतलब ये है कि इसमें क्या होता है कि दो दो या दो से अधिक इकाई जो है दोनों के बीच में कोई नई इकाई बनाई जाए, दोनों के बीच में जो ऐसा एग्रीमेंट होता है जिसमें क्या होता है, स्वामित्व भी होता है। दूसरा, इसके अंदर प्रबंधन का भी विभाजन होता है, वित्त का भी विभाजन होता है, लाभ का भी विभाजन होता है। कहने के लिए, कहने का मतलब यह है कि एक एमओयू समझौता पत्र जो है ना, मेमोरेंडम, वो साइन होता है दोनों के बीच में, ठीक है ना, और वो दोनों मिलके व्यवसाय का संचालन करते हैं। एक संयुक्त उपक्रम अनिवार्यतः एक ऐसे समझौता पत्र पर आधारित होता है जिस संयुक्त उपक्रम समझौते के आधार को उजागर करते हैं, दोनों पक्षों द्वारा हस्तांतरित किया जाता है। बाद में किसी भी कानूनी पेचीदगी से बचने के लिए समझौते की शर्तों की चर्चा भी हो जानी चाहिए पहले से ही, यानी बाद में कोई मतभेद नहीं हो। समझौता और शर्तें दोनों की पक्षों की संस्कृति और कानूनी पृष्ठभूमि के अनुसार होनी चाहिए और लिखित होनी चाहिए और विशिष्ट अवधि में सभी आवश्यक सरकारी अनुमोदन या लाइसेंस प्राप्त कर लिए जाएँगे, ऐसी भी इसमें बात लिखी होनी चाहिए, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे लाभ के संयुक्त उपक्रम के लाभ क्या। पहला है संसाधन एवं क्षमता में वृद्धि। किसी दूसरे के साथ हाथ मिलाने से अर्थात दूसरे से जुड़ जाने से उपलब्ध संसाधन में और क्षमता में क्या होती है, वृद्धि होती है, जिससे संयुक्त उपक्रम पूंजी अधिक तेजी से बढ़ाता है, विस्तृत करता है। नए व्यवसाय को संयुक्त वित्तीय मानव संसाधन उपलब्ध हो जाते हैं। कहने का मतलब है जब दो या दो से अधिक संस्थाएँ मिल जाती है ना, तो क्या उनके पास पैसे की भी कमी नहीं रहती है, पैसा भी बहुत सारा हो जाता है और काम करने वाले मानव भी उपलब्ध हो जाते हैं ना, ताकि वो बाजार की चुनौतियों का भी सामना आसानी से कर सकते हैं और नए नए अवसरों का लाभ उठा सकते हैं। दूसरा है नए बाजार एवं वितरण तंत्र का लाभ। जब एक नई व्यावसायिक इकाई किसी दूसरे देश की व्यावसायिक इकाई के साथ साझेदारी में संयुक्त उपक्रम बनाती है तो इससे क्या होता है, एक बड़ा बाजार क्षेत्र उनके पास उपलब्ध हो जाता है। जैसे उदाहरण के लिए जब कोई विदेशी कंपनी भारत की कंपनी के साथ मिलकर संयुक्त उपक्रम की रचना करती है तो उन्हें भारत का विशाल बाजार मिल जाता है ना, जिससे उत्पादों की बिक्री अपने घरेलू उत्पाद में तो वो करती है, साथ में भारत में भी वो अपना माल आसानी से बेच सकती है।
तीसरा पॉइंट है नई तकनीकी का लाभ। संयुक्त उपक्रम बनाने का एक महत्वपूर्ण कारण नई टेक्नोलॉजी का लाभ उठाना है ना। उत्पादन की उन्नत तकनीक से श्रेष्ठ गुणवत्ता वाली वस्तुओं का उत्पादन होता है, क्योंकि अपनी तकनीक का विकास नहीं करना पड़ता है। इसलिए क्योंकि आज हम टेक्नोलॉजी मान लो बाहर की कोई कंपनी से टेक्नोलॉजी ले रहे हैं तो हमें यहाँ पर अपनी टेक्नोलॉजी के लिए कार्य नहीं करना पड़ेगा ना, हमें टेक्नोलॉजी मिल जाएगी जिससे हमारा समय और निवेश यानी इन्वेस्टमेंट की भी बचत हो जाएगी और तकनीकी से कार्यक्षमता भी बढ़ेगी, प्रभावशीलता भी बढ़ेगी, वस्तु की लागत भी क्या आएगी, कम आएगी। नेक्स्ट है नवीनता। आज बाज़ार में नई वस्तुओं की मांग है। संयुक्त उपक्रम के कारण बाज़ार में नई नई रचनात्मक वस्तुएँ आती है, नए नए विचार टेक्नोलॉजी के कारण जो है विदेशी साझेदार नए प्रकार की वस्तुएँ बाज़ार के अंदर लाते हैं, यानी कि बाहर से नई नई वस्तु जो है हमारे मार्केट के अंदर भी आती, क्योंकि संयुक्त उपक्रम के कारण, क्योंकि बाहर की कंपनियों के साथ हमारा कॉन्टेक्ट हो जाता है। उत्पादन लागत में कमी, जब कोई अंतर्राष्ट्रीय निगम भारत में पूंजी निवेश करता है तो उन्हें उत्पादन की कम लागत का भी लाभ मिल जाता है। उन्हें अपनी वैश्विक आवश्यकताओं के लिए श्रेष्ठ गुणवत्ता वाली वस्तुएँ भी उपलब्ध हो जाती है। आज भारत में अनेक उत्पादों का प्रतियोगी एवं महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय स्रोत है। इसके कई कारण हैं। कारण क्या है, जैसे कच्चा माल भारत में आसानी से मिल जाता है और श्रमिक यानी लेबर कम लागत पर मिल जाते हैं, टेक्नो तकनीकी योग्यता वाले श्रम शक्ति है, पेशेवर प्रबंधक यानी प्रोफेशनल जो है ना मैनेजर वगैरह ये मिल जाते हैं, वकील है, चार्टर्ड अकाउंटेंट है, इंजीनियर है, वैज्ञानिक आदि के रूप में भारत में अपार शक्ति है ना, इसका लाभ भी जो है मिल जाता है। और इससे क्या होता है कि हमारी जो है ये ये सब, ये जो मैं उदाहरण बताया ना, ये सब क्या है भारत के अंदर कम मतलब दर पे हमें उपलब्ध हो जाते हैं, यानी पैसा कम खर्च होता है, जिससे क्या है वस्तु की लागत क्या आती है, कम आती है, ठीक है, सस्ते मिल जाते हैं, जैसे लेबर सस्ते मिल जाते हैं और प्रोफेशनल व्यक्ति है, कहने का मतलब इंजीनियर है, अन्य देशों की तुलना हमारे देश में जो है सस्ते उपलब्ध हो जाते हैं, जिससे विदेशी कंपनियों को कई लाभ होता है और हमारी वस्तु की लागत क्या आएगी, उससे कम आएगी। एक स्थापित ब्रांड का नाम, जब दो व्यवसायिक इकाइयाँ संयुक्त बाजार उपक्रम का निर्माण करती है तो एक पक्ष को दूसरे पक्ष की से पहले की स्थापित ख्याति का लाभ मिलता है। यानी कोई बाहर की कंपनी है, उसकी ख्याति पूरे विश्व में है, अगर हम उसके साथ कोई कांटेक्ट करेंगे तो क्या होगा, उसकी ख्याति का लाभ हमें भी मिल जाएगा, है ना। यदि संयुक्त उपक्रम भारत में स्थित है तो भारतीय कंपनी के साथ है तो भारतीय कंपनी को उत्पादों वितरण प्रणाली के लिए ब्रांड के विकास के लिए समय और धन खर्च नहीं करना पड़ेगा। यानी कहने का मतलब है उस कंपनी की जिसके साथ हमने समझौता किया है तो उसकी कंपनी की जो छवि है, साख है, उसका लाभ हमें भारत के अंदर मिल जाएगा, हमें उसके लिए अलग से पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं हो रही थी। ये तो आपका टॉपिक पूरा हो गया कि संयुक्त उपक्रम से हमें क्या-क्या लाभ होते हैं। इसके दो प्रकार थे, संविदा वाला है ना और दूसरा ये समता आधारित वाला, ठीक है। और अब अगला टॉपिक है सार्वजनिक निजी भागीदारी।
जिसको इंग्लिश में पीपीपी कहते हैं। पीपीपी का मतलब होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, यानी नाम से स्पष्ट है, पब्लिक यानी सार्वजनिक, private यानी निजी और भागीदारी यानी पार्टनरशिप, है ना। जब पब्लिक यानी कि सरकार और निजी संगठन मिलकर अगर कोई पार्टनरशिप करते हैं, कोई कार्य करते हैं, उसे पीपीपी मॉडल कहते हैं। ये आपने न्यूज़ में भी सुना होगा कि ये ये जो है पीपीपी मॉडल पर आधारित है, ये है ना। इसके कई एग्जाम्पल आते हैं जो मैं बताऊँगी अभी आपको। सार्वजनिक निजी भागीदारी प्रतिरूप सार्वजनिक और निजी भागीदारों के बीच एक सर्वोत्कृष्ट तरीके से कार्य और दायित्व एवं जोखिम का बंटवारा करता है। और पीपीपी के अंतर्गत सार्वजनिक भागीदारों में होती है सरकारी इकाइयाँ जैसे मंत्रालय है, विभाग है, नगर निगम है, सरकारी स्वामित्व वाले उपक्रम है, है ना। और निजी भागीदारी में जैसे तकनीकी है, वित्तीय विशेषज्ञता वाले व्यवसायी है या निवेशक है, है ना, तो ये सारे इसमें आते हैं। पीपीपी के अंतर्गत जो क्या होता है, गैर सरकारी संगठन और सरकारी दोनों मिलके जो है एक समझौता करते हैं। और पीपीपी को आधारभूत संरचना अन्य सेवाओं के संदर्भ में सार्वजनिक और निजी इकाइयों के बीच एक संबंध को परिभाषित किया गया है। पीपीपी प्रतिरूप, प्रतिरूप का मतलब मॉडल के अंतर्गत सार्वजनिक क्षेत्र एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और ये निश्चित करता है कि सामाजिक उत्तरदायित्व निभाए जा रहे हैं, यानी सामाजिक उत्तरदायित्व समाज के विभिन्न वर्गों के प्रति जो उत्तरदायित्व होते हैं उसको निभाने में जनरली पीपीपी मॉडल का उपयोग किया जाता है। और इसमें देखिए सार्वजनिक निवेश सफलता में पूरे, देखिए सार्वजनिक क्षेत्र के अंदर क्या होता है, देखो पीपीपी मॉडल के अंदर सरकार का योगदान होता है, निवेश के लिए पूंजी संपत्ति के हस्तांतरण के रूप में होती है। सामाजिक उत्तरदायित्व, पर्यावरण जागरूकता, स्थानीय जानकारी के अतिरिक्त भागीदारी को भी सहायता करता है। यानी कहने का मतलब है सामाजिक उत्तरदायित्व, पर्यावरण के लिए जागरूकता फैलाने के लिए यहाँ पर पीपीपी मॉडल का उपयोग किया जाता है। इन भागीदारों में निजी क्षेत्र की भूमिकाएँ है ना, और उनकी विशेषज्ञता का प्रयोग किया जाता है, प्रबंधन वगैरह सारा जो है ये नवप्रवर्तन सब इसमें सम्मिलित है। और कहने का मतलब है सार्वजनिक और निजी क्षेत्र दोनों मिलके जहाँ काम करते हैं और कार्य बहुत अच्छा होता है। यानी कि सार्वजनिक क्षेत्र तो इससे पैसा इन्वेस्ट कर दिया या अपनी भूमिका निभाता ही है, है ना, लेकिन निजी क्षेत्र को साथ में लेने से क्या होता है, कार्य का संचालन जो है प्रभावी होता है। क्योंकि निजी क्षेत्र में जो काम होता है ना, वो काम समय पर होता है, क्वालिटी के हिसाब से अच्छा होता है, है ना। और कई बार निजी क्षेत्र जो है इसमें पैसा भी इन्वेस्ट कर देते हैं तो सरकार को सहायता मिल जाती है। तो इस प्रकार से पीपीपी मॉडल के द्वारा कई कार्य हमारे देश में किए जाते हैं जिसमें सरकार और निजी क्षेत्र मिलकर कार्य करते हैं। जब लगता है, सरकार को लगता है कि निजी क्षेत्र की हेल्प आवश्यक है, निजी क्षेत्र अगर साथ रहेगा तो कार्य अच्छा होगा, प्रभावी होगा, तो इस प्रकार से सरकार निजी क्षेत्र को भी अपने साथ शामिल करती है। हमारे देश में कई ऐसे प्रोजेक्ट है, कई ऐसे कार्य जो निजी पीपीपी मॉडल के अंतर्गत संचालित किए जा रहे हैं, जिसमें उदाहरण बताए हैं जैसे ऊर्जा उत्पादन एवं वितरण, जल एवं सफ़ाई व्यवस्था, कचरा निस्तारण, पाइपलाइनें, अस्पताल, विद्यालय भवन, शिक्षण सुविधाएँ, स्टेडियम, हवाई यातायात नियंत्रण और जेलें, रेलवे, सड़कें, बिल्डिंग आदि जो है, अन्य सूचनाएँ, प्रौद्योगिकी प्रणाली, आवास वगैरह, ये सब जो है जितने भी उदाहरण बताए ना, इनमें पीपीपी मॉडल का उपयोग किया जा रहा है। आपने देखा होगा रेलवे स्टेशन पर पीपीपी मॉडल लागू कर दिया। पीपीपी रेलवे स्टेशन पर लागू करने का मतलब क्या होता है? जो रेलवे रेलवे स्टेशन के ऊपर सफ़ाई व्यवस्था है वो प्राइवेट को दे दी जाती है। तो प्राइवेट को देने से क्या होता है? सफ़ाई का ज़्यादा ध्यान रखा जाता है ना, काम ज़्यादा अच्छा होता है। इस प्रकार से एयरपोर्ट पर है है ना, और कई विद्यालय है, शिक्षण सुविधाएँ हैं। मतलब कहने का मतलब है सरकार को लगता है कि वो अकेले सारा कार्य सही ढंग से नहीं कर पा रही, तो वो पीपीपी मॉडल को अपनाती है, यानी अपने साथ निजी भा, निजी भागीदारी को भी रखती है, ताकि क्या है कार्य अच्छा हो और सरकार का भी थोड़ा भार कम हो जाए और सरकार को पैसे की भी सहायता कई बार पीपीपी मॉडल में मिल जाती है और निजी क्षेत्र में जो विशेषज्ञता होती है उसका लाभ भी उसको मिल जाता है। इस प्रकार से पीपीपी मॉडल का भी उपयोग किया जाता है। ये लेसन आपका समाप्त हो गया है। नेक्स्ट लेसन नेक्स्ट वीडियो में लेसन समझ में आया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप फ़ोन पे या व्हाट्सएप पे कंसल्ट कर सकते हैं। Okay, take care, bye.